हे गाइस, आज हम स्टार्ट करते हैं the loyal pin episode 9 के नेक्स्ट Spoiler के साथ। पेलांटिटा घबराकर घोड़े को देखते हुए कहती है, नहीं नहीं अनिल, मुझे डर लगता है, मैं नहीं राइड कर सकती। तो अनिल उसे प्यार से समझाते हुए कहती है, एक बार करके देखो, अगर पसंद नहीं आया तो उतर जाना। इस वक्त प्रिंसेस अनिल की आईज एंड आवाज़ इतनी प्यारी लग रही थी कि पेलांटिटा ना नहीं कह पाती और घोड़े पर चढ़ने के लिए तैयार हो जाती है। प्रिंसेस अनिल प्रिक को कुछ पैसे देते हुए कहती है कि प्रिक, ये तुम्हारे स्नैक्स के लिए पैसे हैं, हॉर्स ओनर को अपने साथ बहुत दूर लेकर जाओ और उन्हें भी स्नैक्स खिलाओ। मैं और खुनपिन कुछ देर बाद वापस आ जाएंगे, हमारे पीछे मत आना। प्रिक पैसे लेकर हॉर्स ओनर की बाजू पकड़ती है और उसे अपने साथ खींच कर ले जाती है। अनिल की ऐसी चालाकी देखकर पिन हंसते हुए कहती है, अनिल तुम बहुत चालाक हो। तो प्रिंसेस अनिल हंसते हुए कहती है, क्यों, मैंने सही नहीं किया? हमें अब कुछ वक्त अकेले बिताने को मिल जाएगा। तुम ये बताओ खुनपिन, हॉर्स पर कैसा लग रहा है? लेडी पिन अभी भी थोड़ी नर्वस थी, लेकिन उसने मुस्कुराते हुए बोला, वैसे ये इतना भी स्केरी नहीं है जितना मैं सोचकर डर रही थी। फिर पेलांटिटा ने शर्माते हुए अपने हाथों से अपने शाइनी ब्लैक हेयर को छुआ। उसे इस वक्त ऐसा लग रहा था मानो वो एक प्रिंसेस हो और प्रिंसेस अनिल एक ब्रेव नाइट जो उसे प्रोटेक्ट कर रहा हो। पेलांटिटा के हाथों को देखते हुए, जिसमें इस वक्त एक शाइनी डायमंड रिंग थी, प्रिंसेस अनिल कहती है, तुम्हारे हाथ कितने सुंदर हैं, खासकर ये रिंग इस पर कितनी जच रही है। वैसे ये रिंग तुम्हें किसने दी? प्रिंसेस अनिल ने पेलांटिटा को छेड़ते हुए पूछा। पेलांटिटा भी अनिल की मस्ती को कंटिन्यू करते हुए थोड़ा शर्माते हुए जवाब देती है, मुझे नहीं पता, शायद यही होगा कोई जिसने दी है। पेलांटिटा का ऐसा शरारत भरा आंसर सुनकर अनिल कहती है, ऐसा क्या, पर मुझे तो लगता है ये तुम्हारी एंगेजमेंट रिंग है। तो पेलांटिटा ने थोड़ा शर्माते हुए और एक्साइटमेंट के साथ कहा, ये एंगेजमेंट से ज़्यादा है। लेडी पिन का दिल इस वक्त तेज़ी से धड़क रहा था और उसका चेहरा लाल हो गया था। एंगेजमेंट से ज़्यादा? इसका क्या मतलब है? अनिल ने हैरानी से पूछा। एक दोस्त, एक पार्टनर, एक फैमिली, मेरा सब कुछ, जिसका हक मेरे दिल, दिमाग और शरीर पर है, लेडी पिन ने जवाब दिया। खुन प्रणौत, क्या तुमने प्रिंसेस अनिल को देखा? लेडी पेलांटिटा ने पूछा, जब उसे फिर से प्रिंसेस अनिल कहीं दिख नहीं रही थी। आज ये दिन में दूसरी बार था जब वो प्रिंसेस अनिल को ऐसे ढूंढ रही थी। हाँ, प्रिंसेस अनिल बीच पर प्रिक के साथ सैंड में खेल रही थी, प्रणौत ने बड़ी सी स्माइल के साथ जवाब दिया, जब तक उसकी आंखें छोटी नहीं हो गई।
लेडी पिन ये सुनते ही बीच की तरफ चल पड़ी। जब वो बीच पर पहुंची तो उसकी आंखें शौक में बड़ी हो गई, क्योंकि उसने देखा प्रिक पूरी रेत में धसी हुई थी और सिर्फ उसका सर बाहर था। प्रिंसेस अनिल उस पर बिना थके सैंड डाले जा रही थी। साथ में कुछ कुकुम्बर प्लेट में रखे थे जो वो प्रिक की आंखों पर डालने का प्लान कर रही थी। प्रिंसेस अनिल, लेडी पिन ने गुस्से से कहा। लेडी पिन की ऐसी तेज़ आवाज़ सुनकर प्रिंसेस अनिल के हाथ जिस पोजीशन में थे उसी में फ्रीज हो गए और प्रिक भी घबरा कर सैंड से बाहर निकल गई। अगले पल में प्रिंसेस अनिल बहुत काम फेस के साथ पिलांटिटा की तरफ मुड़कर कहती है, हाँ लेडी पिन, ऐसे जैसे मानो कुछ हुआ ही नहीं हो। क्या आप सैंड में हमारे साथ खेलना चाहेंगी खुनपिन? लेडी पिन ने अपने चेस्ट पर हाथों को फोल्ड करते हुए कहा, नहीं, मैं बड़ी हूँ, बच्चों वाली हरकतें नहीं करती। ओप्स, प्रिंसेस अनिल जोर से हंस पड़ी, प्रिक को देखते हुए कहा, देखो लेडी पिन तुम्हें डांट रही हैं प्रिक, तुम बच्चों वाली हरकतें करना कब छोड़ोगी? प्रिक ने बस अपनी आंखों को गोल घुमाया और कुछ नहीं कहा। वो कह भी क्या सकती थी जब उसे पता था कि उसकी ओवरलॉर्ड लेडी पिन को टीज करने के लिए उसका इस्तेमाल कर रही थी। फिर प्रिक कहती है, वैसे लेडी पिन, थोड़ा बच्चा बनने में क्या हर्ज है? ज़्यादा स्ट्रेस लेने से हम जल्दी बूढ़े हो जाएंगे और जल्दी भगवान को प्यारे हो जाएंगे। इस वक्त पिलांटटा मजाक के मूड में बिल्कुल नहीं लग रही थी। वो गुस्से से कहती है, मैं तुमसे कोई बात नहीं करना चाहती। फिर उसने प्रिंसेस अनिल की तरफ देखा जो अब तक हंस रही थी और कहा, प्रिक, अपने ओवरलॉर्ड के हाथ धुलवाओ और वो स्नैक सर्व करो जो आंटी डैंग ने कितने मन से उनके लिए बनाए हैं। जवाब में प्रिक ने हेड बो करते हुए कहा, यस माय लेडी। पर प्रिक मन में सोचे जा रही थी, लेडी पिन कितनी बायस है, मेरी पूरी बॉडी सैंड से कवर है, पर उनको मेरे लिए कोई चिंता नहीं है। उनका तो सारा ध्यान बस प्रिंसेस अनिल के हाथ में लगी ज़रा सी रेत को साफ करने में है। पिलांटटा अभी भी अपने सामने खड़ी प्रिंसेस अनिल को घूरे जा रही थी और मन में सोच रही थी, ये मेरी लवर है या एक छोटी शरारती बच्ची। रात को जब आसमान गहरा हो गया था, पैलेस की रोशनी हमेशा की तरह हल्की येलो थी और वहाँ से वेस्टर्न म्यूज़िक की आवाज़ आ रही थी। लेडी पिन की नज़रें किसी को ढूंढ रही थी। तभी लॉर्ड कुआ आकर उसके बगल में बैठ जाता है और लेडी पिन से डांस के लिए रिक्वेस्ट करता है, खुनपिन, क्या आप मेरे साथ डांस करेंगी? जिसके जवाब में लेडी पिन एकदम ना कहती है, पर अब भी लॉर्ड कुआ हार नहीं मानता। वो लेडी पिन से कहता है, तो क्या मैं आपके साथ बैठ सकता हूँ जब तक डिनर सर्व नहीं हो जाता? ये कहते हुए लॉर्ड कुआ इतनी बड़ी स्माइल देता है मानो वो अपना चाम लेडी पिन पर चलाना चाहता हो, पर पिलांटटा उस पर एक आधी नज़र भी ढंग से नहीं डालती।
और अनजाने में लेडी पिन अपना लेफ्ट हैंड उठाकर अपने बालों को पीछे करती है। तभी लॉर्ड कुआ की नज़र उसकी उंगली पर सजी स्पार्कलिंग डायमंड रिंग पर जाती है। लॉर्ड कुआ लेडी पिन की एंगेजमेंट फिंगर में इतनी बड़ी डायमंड रिंग देखकर कंफ्यूज हो जाता है और सोचने लगता है कि ये रिंग पहले तो मैंने कभी लेडी पिन के हाथ में देखी नहीं थी। वो बार बार सोचता है कि मैं इतना केयरलेस नहीं हो सकता कि इतनी बड़ी रिंग मैं नोटिस ना करूं। क्या लेडी पिन ऑलरेडी रिजर्व्ड हैं? उसके दिमाग में ये ख्याल घूमने लग जाता है। आज दिन में तीसरी बार था जब पेलांटिटा की नज़रें प्रिंसेस अनिल को ढूंढे जा रही थी, पर वो कहीं दिख नहीं रही थी। तभी सब ओवरलॉर्ड्स डिनर टेबल पर जाने लगते हैं और प्रिंसेस अनिल कहाँ है ये बात उठती है। तब पता चलता है कि प्रिंसेस अनिल और प्रिक फिर से बीच पर क्रैब्स पकड़ने गए हुए हैं। इस वक्त पेलांटिटा इतनी फ्रस्ट्रेटेड फील करती है और ये सोचती है कि ये भाई अपनी बहन को ज़बरदस्ती डांट कर क्यों डिनर टेबल पर नहीं ले आते। दूसरी तरफ खुन अलीसारा और चौ एंगफा भी अपसेट हो जाती हैं ये सोचकर कि उन्हें प्रिंसेस अनिल का प्यारा चेहरा देखने को नहीं मिलेगा डिनर करते हुए। सब डिनर कर रहे होते हैं पर पेलांटिटा अपने ख्यालों में खोई हुई होती है ये सोचते हुए कि मेरे और अनिल के हनीमून टाइम में प्रिक थर्ड व्हील क्यों बनी हुई है। कभी कभी तो वो मुझे मिस्ट्रेस जैसी फीलिंग देती है। इस Spoiler के लिए अभी इतना ही गाइस, और बहुत जल्द हम मिलेंगे नेक्स्ट स्पॉयलर्स के साथ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो please like, share and subscribe to my channel. Thank you.